जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज tally का क्लास नंबर 58 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम सीखेंगे उधार खरीदना बेचना जीएसटी के साथ में, पैसा पेमेंट करना और पैसा रिसिप्ट करना। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आज के वीडियो में bill wise bill, bill wise details, GST और उन्हें पैसा पेमेंट और रिसिप्ट, इन सारे चीज़ों को हम कवर करेंगे। तो आइए हम स्टेप बाय स्टेप करके यहाँ पे देखते हैं। दोस्तों सिंपल में मैं आपको बता दूं कि उधार कैसे खरीदेंगे, उसका पैसा पेमेंट कैसे करेंगे टैक्स के साथ में, उधार कैसे बेचेंगे, उसका पैसा कैसे हम रिसिप्ट करेंगे टैक्स के साथ में। तो आइए हम एबीसी के नाम से कंपनी बनाते हैं और इंडिया, बिहार और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। सबसे पहला काम होगा उधार खरीद बिक्री करने के लिए आपको बिल बाय बिल ऑप्शन की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए कीबोर्ड का एफ इलेवन प्रेस करेंगे, अकाउंटिंग फीचर में जाएंगे और यहाँ से हम ऑप्शन यस करेंगे maintain balance bill wise details, non trading account also. इन दोनों ऑप्शन को यस करके हम इसे कर लेंगे एक्सेप्ट। एक्सेप्ट करने के बाद अब आपको चले जाना है तीसरे ऑप्शन में, टैक्सेशन में। टैक्सेशन में जाने के बाद इंटर करना है और टैक्स के लिए जीएसटी ऑप्शन को यहाँ से यस करना है और जीएसटी डिटेल्स को यस करना है। उसके बाद जीएसटी नंबर यहाँ पे पुट कर लेना है और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेना है। तो इतना काम करने के बाद फिर से इंटर करना है और इसे फाइनल एक्सेप्ट कर लेना है। अब एस्केप बटन से बैक जाना है या क्वाइट ऑप्शन पे क्लिक करके आपको गेटवे ऑफ tally तक आ जाना है। तो अभी तक आपने सीखा कि इस ऑप्शन के लिए आपको कितने सारे ऑप्शन यस करने होंगे। तो उन सारे ऑप्शन को आप यस कर लीजिए आप अपने भी सिस्टम में। और अब कुछ लेज़र की ज़रूरत पड़ेगी, तो आपको जाना है अकाउंट्स इन्फो में, लेज़र में और फिर से करना है क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक। पहला लेज़र हम बनाते हैं सेल्स के नाम से, अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में, तो सेल्स अकाउंट में डाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे option inventory value are affected पे आएगा जो यस रहेगा। Type for ledger not applicable रहेगा, जीएसटी को अप्लीकेबल रखेंगे, डिटेल्स को हम नो रखेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को सेलेक्ट कर लेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। दूसरा लेजर बनेगा परचेज का। परचेज का लेजर दोस्तों अंडर जाएगा परचेज अकाउंट में, तो इसे हम डालेंगे परचेज अकाउंट में। Inventory value are affected yes रहेगा, type of ledger not applicable, GST applicable, details no, supply में हम गुड्स को डालेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर हम पार्टी नेम बनाएंगे राहुल के नाम से, जिसे हम परचेज करेंगे, तो राहुल का लेजर हम डालेंगे सन्ड्री क्रेडिटर में। इंटर करने के बाद बिल बाय बिल ऑप्शन को करेंगे यस, क्योंकि हम राहुल से खरीदने वाले हैं उधार, और इसे हम कर लेंगे एक्सेप्ट। एक हम लेजर बनाएंगे सोनू के नाम से, जिसे हम सामान बेचने वाले हैं, तो हम इसको डालेंगे सन्ड्री डेटर्स में, क्योंकि हम इससे सामान बेचेंगे। बिल बाय बिल ऑप्शन को इसमें भी करेंगे यस और इंटर करके हम इसे भी कर लेंगे एक्सेप्ट।
अब दोस्तों एक बनेगा सी जी एस टी का लेजर, जो टैक्स के लिए होगा, तो सी जी एस टी का हम एक लेजर और बनाएंगे। अंडर डालेंगे हम इसे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। यहाँ से हम जीएसटी को सेलेक्ट करेंगे, टाइप ऑफ ड्यूटीज टैक्सेस में जीएसटी को सेलेक्ट करेंगे। सीजीएसटी है तो सीजीएसटी का मतलब होता है सेंट्रल टैक्स, तो सेंट्रल टैक्स को डालेंगे और परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन हम यहाँ से ले लेते हैं nine. Rounding method not, not applicable डालेंगे और इसे भी कर लेंगे हम एक्सेप्ट। एक लेजर बनेगा एसजीएसटी के नाम से, इंटर करेंगे, इसे भी डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, यहाँ से जीएसटी। एस का मतलब होता है स्टेट टैक्स, तो स्टेट टैक्स को सेलेक्ट करेंगे और परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन नाइन रखेंगे, राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल और इसे भी एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे लेज़र का वर्क हो जाता है, इतने सारे लेज़र आपको बना लेने हैं। अब इसके बटन से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद कौन सा सामान का ट्रांजेक्शन करेंगे उसके लिए जाएंगे हम इन्वेंट्री इन्फो में। अब दोस्तों यहाँ पे इन्वेंट्री इन्फो में जाने के बाद इंटर करेंगे तो सबसे पहला काम यहाँ पे यूनिट ऑफ मेजर बनाने का होगा, तो यूनिट ऑफ मेजर पे क्लिक करेंगे और क्रिएट बटन पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद सिंबल पूछेगा तो डालेंगे पीसीएस, पूरा नाम होगा P I E C E S. Enter करने के बाद यूनिकोड में हम पीसीएस को सेलेक्ट करेंगे, नंबर ऑफ डेसिमल पैलेस को जीरो रखेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बटन से फिर बैक जाएंगे। अब बनाएंगे स्टॉक ग्रुप और क्रिएट करेंगे तो ग्रुप हम बना लेते हैं कंप्यूटर के नाम से। कंप्यूटर का अंडर ग्रुप प्राइमरी में जाएगा और इसे भी कर लेंगे एक्सेप्ट। इसके बटन से जाएंगे बैक। अब हम बनाएंगे स्टॉक आइटम और क्रिएट करेंगे। स्टॉक आइटम में हम बना लेते हैं एक माउस के नाम से। अंडर हम इसे डालेंगे कंप्यूटर में, यूनिट हम इसका डालेंगे पीसीएस और स्टैंडर्ड रेट को रखेंगे नो। अब यहाँ पे आएंगे तो टैक्स डिटेल्स में जीएसटी अप्लीकेबल करेंगे, जीएसटी डिटेल्स को भी हम यस करेंगे। यस करने के बाद ये डायग्राम आपको दिखेगा जिसमें आपको डिस्क्रिप्शन पूछा जाएगा, तो यहाँ पे डालना है गुड्स, एचएसएन कोड में एचएसएन एक कोड डाल लेना है। उसके बाद कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू और टैक्सेबिलिटी में हम यहाँ पे डालेंगे टैक्सेबल। उसके बाद हम इसे इंटर करके नीचे आएंगे तो इंटीग्रेटेड टैक्स पूछेगा, तो इंटीग्रेटेड टैक्स में हम यहाँ पे डाल लेते हैं अट्ठारह परसेंट, जिसमें सेंट्रल टैक्स नौ परसेंट और स्टेट टैक्स नौ परसेंट, केस जीरो परसेंट रहेगा और टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को रखेंगे, फिर इसे कर लेंगे एक्सेप्ट। तो ये माउस का एक आइटम कंप्लीट हो जाएगा। अगर दूसरा आइटम है तो इसी तरह आप दूसरा आइटम भी बना ले। अब हमें एस्केप बटन से जाना है बैक। ट्रांजैक्शन करने के लिए हमें जाना है अकाउंटिंग वाउचर में, इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ से हम परचेज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो परचेज ओपन हो जाएगा। सप्लायर्स इनवॉइस नंबर एक डालते हैं, डेट डालते हैं आज का, पार्टी नेम हम यहाँ पे डालेंगे राहुल के नाम से, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हमसे पूछा जाएगा परचेज लेजर, तो परचेज लेजर में हम परचेज को यहाँ पे डाल लेंगे। सामान का नाम है माउस, तो माउस डाल लेंगे। क्वांटिटी 1200 पीस डाल लेते हैं, रेट 500 के रेट से, अमाउंट ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा।
एक बार हम इंटर करेंगे और यहाँ पर डालेंगे सी जी एस टी, इंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक टैक्स आपका कैलकुलेट हो जाएगा। फिर डालेंगे यहाँ पे एस जी एस टी और इंटर करेंगे तो एस जी एस टी का टैक्स कैलकुलेट हो जाएगा। फिर इंटर करने के बाद हम नीचे आएंगे तो आपसे उधार खरीदने के लिए एक छोटा सा फॉर्म यहाँ पे फिल करना होगा, जो जब भी हम परचेज करेंगे तो परचेज के लिए डालते हैं न्यू रेफरेंस, तो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है न्यू रेफरेंस। अब यहाँ पे नाम डाल देना है राहुल वन, फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो जीरो वन डाल देते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है ड्यू डेट क्रेडिट डेज, मतलब कितने दिनों के लिए उधार ले रहे हैं, अप्रॉक्स एक डेट बता दीजिए। तो हम दस दिन के लिए उधार ले रहे हैं तो टेन डेज डाल देते हैं। अब दोस्तों टैक्स जोड़ करके टोटल अमाउंट सात लाख आठ हज़ार के अप्रॉक्स आता है और इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये परचेज की एंट्री आपकी हो जाती है, लेकिन जब भी आप परचेज करते हैं तो एक न एक दिन आपको पेमेंट करना पड़ेगा राहुल को। तो पेमेंट करने के लिए हम जाएंगे पेमेंट ऑप्शन पे, यहाँ से एफ फाइव क्लिक करेंगे या फिर शॉर्टकट की एफ फाइव प्रेस करेंगे, आपका पेमेंट ओपन हो जाएगा। पेमेंट करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा जिसमें डी आर पूछा जाएगा। तो डी आर में आप डालेंगे राहुल का नाम, इंटर करेंगे तो राहुल का नाम जैसे इंटर करेंगे तो राहुल के यहाँ क्रेडिट बैलेंस यहाँ पे आपको दिखाई देगा। जो भी क्रेडिट बैलेंस दिखाई देगा उसे आपको डाल लेना है। तो आप ये पेमेंट वन टाइम भी कर सकते हैं, टू टाइम में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इंटर करेंगे तो यहाँ पे बिल वाइज डिटेल्स का ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा। तो जब भी हम पेमेंट कर रहे होते हैं तो यहाँ पे A G S T against reference डालते हैं तो ऑटोमेटिक अगेंस्ट रेफरेंस पे आ जाएगा कर्सर। इंटर करेंगे तो आपको एक पेंडिंग बिल दिखेगा, इंटर करेंगे और इसे कर लेंगे आप इंटर। फिर यहाँ पे क्रेडिट में दिखेगा तो क्रेडिट में हम कैश में पैसा पेमेंट कर रहे हैं तो कैश डालेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये आपकी पेमेंट की एंट्री हो जाएगी। अब आपको सीखना है सेल करना, तो सेल करने के लिए क्लिक करना है सेल्स पे। सेल्स का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा। आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर दिखाई देंगे तो रेफरेंस नंबर में हम डाल लेते हैं टू, पार्टी नेम में हम डालेंगे यहाँ पे सोनू और इंटर कर लेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पे आपसे सेल का लेजर पूछा जाएगा तो सेल का लेजर डालेंगे। पार्टी नेम में हम डालेंगे यहाँ पे, सॉरी नेम ऑफ आइटम में डालेंगे माउस। क्वांटिटी हम यहाँ पे डालते हैं हंड्रेड पीस, रेट नाइन हंड्रेड के रेट से इंटर करेंगे। एक बार और इंटर करेंगे और सी जी एस टी यहाँ पे चार्ज करेंगे। फिर इंटर करने के बाद S G S T charge करेंगे, इंटर करेंगे और इंटर करके हम यहाँ पे बिल वाइज डिटेल्स का एक फॉर्म भरेंगे। यहाँ पे रेफरेंस में डालेंगे न्यू रेफरेंस, उसके बाद नेम में डालेंगे S O N U Sonu zero one. Due date में हम पाँच दिनों के लिए या दो दिनों के लिए उधार ले रहे हैं तो टू डेज डालते हैं। इंटर करने के बाद हम इसे कर लेते हैं एक्सेप्ट। अब दोस्तों आपको करना क्या है, इस पैसा को रिसिप्ट करना है। तो रिसिप्ट करने के लिए आपको एफ सिक्स पे क्लिक करना है, रिसिप्ट का ऑप्शन खुलेगा यहाँ से।
अब पैसा रिसिप्ट करना है हमें सोनू से, तो सोनू का नाम डालेंगे। क्रेडिट बैलेंस में जो बैलेंस दिख रहा है वो बैलेंस डालेंगे। उसके बाद इंटर करेंगे, रेफरेंस नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा अगेंस्ट रेफरेंस हम इंटर करके इसे कर लेंगे कैश के साथ में सेव। तो ये पैसा मैंने कैश के रूप में रिसीव कर लिया। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से यहाँ पे परचेज और सेल कर सकते हैं उधार, और पैसा रिसीव कर सकते हैं और उसे आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।